ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं राहुल सिन्हा। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। केंद्रीय वित्त आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर अरविंद पनगढ़िया ने आज छत्तीसगढ़ प्रवास के दौरान मुख्यमंत्री और मंत्रिमंडल के सदस्यों के साथ ही पंचायत और नगरीय निकाय प्रतिनिधियों के साथ बैठक की। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने आज एक पेड़ मां के नाम अभियान के तहत नवा रायपुर में महावृक्षारोपण अभियान का शुभारंभ किया। केंद्र सरकार ने पीएम श्री योजना के तहत तीसरे चरण में छत्तीसगढ़ की बावन शालाएं स्वीकृत की और दंतेवाड़ा जिले में आज दो इनामी सहित तीन माओवादियों ने आत्मसमर्पण किया। अब समाचार विस्तार से। केंद्रीय वित्त आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर अरविंद पनगढ़िया ने आज रायपुर में मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय और मंत्रिमंडल के सदस्यों के साथ बैठक की। बैठक को संबोधित करते हुए डॉक्टर पनगढ़िया ने कहा कि छत्तीसगढ़ में विकास कार्य तेजी से हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि विकसित भारत और विकसित छत्तीसगढ़ बनाने के संकल्प को पूरा करने के लिए विनिर्माण इकाइयों की स्थापना पर जोर देना होगा। इस अवसर पर मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने कहा कि राज्य की कठिन भौगोलिक परिस्थितियों के चलते अधोसंरचना में अतिरिक्त व्यय भार आता है। उन्होंने कहा कि माओवाद प्रभावित क्षेत्रों में विकास कार्यों में तेजी लाई जा रही है। नियद नेल्लानार योजना के तहत इन क्षेत्रों में शिक्षा, स्वास्थ्य, सड़क, बिजली, पानी जैसी बुनियादी सुविधाएं सुनिश्चित करने के लिए कार्य किए जा रहे हैं। उन्होंने केंद्रीय वित्त आयोग से प्रदेश के विकास के लिए वित्तीय सहायता की मांग की। इस अवसर पर प्रदेश के वित्त मंत्री ओपी चौधरी ने भी राज्य की वित्तीय स्थिति और आवश्यकताओं के संबंध में आयोग के समक्ष अपनी बात रखी। बैठक के दौरान मुख्य सचिव अमिताभ जैन ने राज्य के संबंध में एक प्रस्तुतिकरण दिया। इस अवसर पर विभिन्न विभागों के वरिष्ठ अधिकारी उपस्थित थे। आज रायपुर में पत्रकारों से चर्चा करते हुए केंद्रीय वित्त आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर अरविंद पनगढ़िया ने कहा कि वित्त आयोग विभिन्न राज्यों का दौरा कर रहा है। आज हुई बैठक में केंद्र सरकार के दो के विजन के बारे में बताया गया। आज आयोग ने पंचायत, नगरीय निकाय और राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों के साथ भी चर्चा की। बैठक के दौरान पंचायत प्रतिनिधियों ने पंचायतों के वित्तीय स्थिति को मजबूत बनाने के लिए केंद्र से मांग की। वहीं नगरीय निकाय के प्रतिनिधियों ने वित्तीय संसाधनों की उपलब्धता बढ़ाने और वित्तीय प्रबंधन को सुधारने की मांग की। गौरतलब है कि सोलहवें वित्त आयोग का दल कल शाम छत्तीसगढ़ प्रवास पर पहुंचा है। अपने छत्तीसगढ़ दौरे के दौरान आयोग के सदस्य जगदलपुर का भी भ्रमण करेंगे। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने आज एक पेड़ मां के नाम अभियान के तहत नवा रायपुर में महावृक्षारोपण अभियान का शुभारंभ किया। इस दौरान मुख्यमंत्री ने पीपल, नीम, हर्रा, बहेरा का पौधा रोपा। कार्यक्रम की अध्यक्षता वन मंत्री केदार कश्यप ने की। अभियान में मंत्रिमंडल के सदस्यों सहित स्कूली बच्चे, पुलिस और सुरक्षा बल के जवानों तथा वन विभाग के अमले ने अपनी सहभागिता निभाई। इस अभियान के तहत छत्तीसगढ़ में वन विभाग द्वारा वन क्षेत्रों में करीब चार करोड़ पौधों का रोपण किया जाएगा। राज्य के सभी जिलों में ग्राम और पंचायत स्तर पर कार्यक्रम आयोजित कर वृक्षारोपण किया जाएगा। इसी कड़ी में बलरामपुर जिले के सेमली मोड़ वनमंडल परिक्षेत्र में एक पेड़ मां के नाम अभियान के तहत महावृक्षारोपण अभियान का आयोजन किया गया। इसमें जनप्रतिनिधियों, अधिकारियों और ग्रामीणों के द्वारा अपनी मां के नाम पर विभिन्न फलदार पौधे जैसे पीपल, बरगद आदि पौधों का रोपण किया गया। उधर सक्ती जिले में कल वृक्षारोपण कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। इसमें बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ अभियान के तहत चार वृक्ष बेटियों के नाम पर पौधे लगाए जाएंगे। वहीं एक पेड़ मां के नाम अभियान के तहत दुर्ग जिले के प्रत्येक आंगनबाड़ी केंद्र में पोषण वाटिका के साथ ही महिलाओं और बच्चों में पर्यावरण के प्रति जन जागरूकता के लिए कल जल शक्ति से नारी शक्ति अभियान और वृक्षारोपण कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। इसके तहत प्रत्येक आंगनबाड़ी केंद्र में पांच फलदार वृक्ष लगाए जाएंगे। गौरतलब है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्व पर्यावरण दिवस पर एक पेड़ मां के नाम अभियान की शुरुआत की थी। इसके तहत देशभर में सितंबर माह तक 80 करोड़ और मार्च 2025 तक 140 करोड़ पौधे लगाने का लक्ष्य रखा गया है। सर्वोच्च न्यायालय ने नीट यूजी परीक्षा 2024 मामले की सुनवाई इस महीने की 18 तारीख तक के लिए स्थगित कर दी है। भारत के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पीठ ने पार्टियों को केंद्र और एनटीए द्वारा दायर हलफनामों पर अपनी प्रतिक्रिया दाखिल करने में सक्षम बनाने के लिए स्थगन दिया। शीर्ष अदालत में आज विवादास्पद नीट यूजी 2024 मेडिकल प्रवेश परीक्षा से संबंधित याचिकाओं पर सुनवाई होनी थी। इनमें पांच मई को परीक्षा के दौरान अनियमितताओं और कदाचार का आरोप लगाने वाली और दोबारा परीक्षा कराने की मांग वाली याचिकाएं शामिल हैं। बुधवार को प्रस्तुत एक हलफनामे में केंद्र ने कहा कि सर्वोच्च न्यायालय के निर्देशानुसार शिक्षा मंत्रालय ने आईआईटी मद्रास से नीट यूजी के परिणामों का व्यापक डेटा के विश्लेषण का अनुरोध किया था। केंद्र सरकार ने पीएमश्री योजना के तहत तीसरे चरण में छत्तीसगढ़ की बावन शालाएं स्वीकृत की हैं। इसमें पहली से बारहवीं तक की सैंतालीस शालाएं और कक्षा आठवीं से बारहवीं तक की पांच शालाएं शामिल हैं। इससे पहले प्रदेश में प्रथम चरण में 211 शालाओं को पीएमश्री योजना में शामिल किए जाने की स्वीकृति मिली थी। इस प्रकार राज्य में कुल दो शालाओं को पीएमश्री योजना के अंतर्गत मॉडल स्कूल के रूप में विकसित किए जाने की स्वीकृति मिल चुकी है। प्रथम चरण में पीएमश्री योजना के तहत स्वीकृत शालाओं को अपग्रेड किए जाने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इन स्कूलों में स्मार्ट क्लासरूम, विज्ञान और गणित के लिए अत्याधुनिक लैब्स, खेल सुविधाएं और डिजिटल लाइब्रेरी जैसी सुविधाएं विकसित की जाएंगी। गौरतलब है कि छत्तीसगढ़ में पीएमश्री योजना का शुभारंभ 19 फरवरी 2024 को केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने किया था। संपूर्णता अभियान के तहत कोंडागांव जिले के आकांक्षी विकासखंड माकड़ी में स्वास्थ्य विभाग का प्रशिक्षण सह समीक्षा कार्यक्रम आयोजित किया गया। इसमें संपूर्णता अभियान उत्सव, स्टॉप डायरिया अभियान और शिशु संरक्षण माह पर चर्चा की गई। माकड़ी में संपूर्णता अभियान उत्सव के तहत आज से सड़सठ ग्राम पंचायतों में स्वास्थ्य विभाग, महिला और बाल विकास विभाग तथा कृषि विभाग द्वारा शिविर का आयोजन किया जा रहा है। वहीं संपूर्णता अभियान के तहत नारायणपुर जिले के आकांक्षी ब्लॉक ओरछा अबूझमाड़ में शिविर लगाया गया। इसमें पैंसठ लोगों का स्वास्थ्य परीक्षण किया गया, साथ ही दस लोगों का आयुष्मान कार्ड बनाया गया। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं।
बीते एक जुलाई से देशभर में तीन नए आपराधिक कानून प्रभावी हो गए हैं। इन नए कानूनों को लेकर छत्तीसगढ़ में विभिन्न जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं और इसी कड़ी में आज सूरजपुर में कलेक्टर रोहित व्यास और वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक एम आर अहिरे ने पत्रकारों को नए कानून के बारे में जानकारी दी। वहीं गौरेला पेंड्रा मरवाही जिले में भी नवीन कानूनों के संबंध में एक जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस दौरान पुलिस नियंत्रण कक्ष गौरेला में आयोजित कार्यक्रम में अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक ओम चंदेल, उप पुलिस अधीक्षक दीपक मिश्रा और निकिता तिवारी ने नए कानूनों के में किए गए प्रावधान और विशेषताओं के बारे में विस्तार से मीडिया को जानकारी दी। उधर नारायणपुर जिले में भी पुलिस अधीक्षक कार्यालय में जिला स्तरीय कार्यशाला का आयोजन किया गया। कार्यशाला में प्रभारी पुलिस अधीक्षक शंकर लाल बघेल, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक रॉबिन्सन गुड़िया और जिला लोक अभियोजन अधिकारी प्रेमचंद शुक्ल ने पत्रकारों को नए कानूनों के बारे में बताया। दंतेवाड़ा जिले में आज तीन माओवादियों ने आत्मसमर्पण कर दिया है। इनमें से दो माओवादियों पर एक एक लाख रुपए का इनाम घोषित था। इन माओवादियों ने पुलिस अधीक्षक गौरव राय के समक्ष आत्मसमर्पण किया। ये सभी माओवादी कोंटा और कटेकल्याण एरिया में सक्रिय थे। आत्मसमर्पित इन सभी माओवादियों पर सड़क खोदने, पेड़ काटने और नक्सली बैनर पोस्टर लगाने की घटनाओं में शामिल होने का आरोप है। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश मंत्री प्रबल प्रताप सिंह जूदेव एक सड़क दुर्घटना में घायल हो गए हैं। उनका इलाज राजधानी रायपुर के एक निजी अस्पताल में चल रहा है। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने श्री जूदेव के जल्द स्वस्थ होने की कामना की है। और अब पेश है मौसम का हाल। अगले 24 घंटों के दौरान प्रदेश के अनेक स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने अथवा गरज चमक के साथ छींटे पड़ने की संभावना है। वहीं एक दो स्थानों पर गरज चमक के साथ अंधड़ चलने तथा आकाशीय बिजली गिरने की भी आशंका है। मौसम विभाग के अनुसार एक मानसून द्रोणिका बीकानेर, जयपुर, उरई, बलिया, आसनसोल, बगाती होते हुए उत्तर पूर्व बंगाल की खाड़ी तक स्थित है। वहीं एक चक्रीय चक्रवाती घेरा ओडिशा के ऊपर बना हुआ है। इसके असर से प्रदेश में तेरह जुलाई से वर्षा की गतिविधि में वृद्धि होने की संभावना है। और अब कुछ खबरें संक्षेप में। छत्तीसगढ़ विधानसभा परिसर में आज चालू वित्त वर्ष के लिए गठित वित्तीय समितियों की संयुक्त बैठक संपन्न हुई। छत्तीसगढ़ राज्य विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड कंपनी का प्रबंध संचालक कार्यपालक निदेशक भीम सिंह कंवर को बनाया गया है। पुलिस ने बलौदाबाजार नगर में घटित तोड़फोड़ और आगजनी की घटना में शामिल एक और आरोपी को गिरफ्तार किया है। अब तक एक सौ उनसठ आरोपियों को गिरफ्तार किया जा चुका है। दुष्कर्म पीड़िता की शिकायत दर्ज नहीं होने के आरोप में महासमुंद के कोमाखान थाने में टीआई को निलंबित कर दिया गया है। भिलाई के सिविक सेंटर में आयोजित ग्रांड एफपीओ मेले का उद्घाटन वासुदेव चंद्राकर कामधेनु विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर राम रणविजय सिंह द्वारा किया गया। और एंटी करप्शन ब्यूरो एसीबी की टीम ने आठ हजार रुपए की रिश्वत लेते हुए नारायणपुर एसडीएम कार्यालय में पदस्थ एक क्लर्क को गिरफ्तार किया है।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। केंद्रीय वित्त आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर अरविंद पनगढ़िया ने आज छत्तीसगढ़ प्रवास के दौरान मुख्यमंत्री और मंत्रिमंडल के सदस्यों के साथ ही पंचायत और नगरीय निकाय प्रतिनिधियों के साथ बैठक की। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने आज एक पेड़ मां के नाम अभियान के तहत नवा रायपुर में महावृक्षारोपण अभियान का शुभारंभ किया। केंद्र सरकार ने पीएम श्री योजना के तहत तीसरे चरण में छत्तीसगढ़ की बावन शालाएं स्वीकृत की। और दंतेवाड़ा जिले में आज दो इनामी सहित तीन माओवादियों ने आत्मसमर्पण किया। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।